हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे directive influence of a functional group in monosubstituted benzene के बारे में। अब ये डायरेक्टिव इन्फ्लुएंस क्या होता है? आप लोगों ने आ, सुनने में आता है कि कुछ ग्रुप्स ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं, कुछ ग्रुप्स मेटा डायरेक्टिंग होते हैं। ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग क्या होते हैं? जब बेंजीन रिंग में अगर दो पास पास के कार्बन के ऊपर अगर दो ग्रुप सब्स्टिट्यूट होते हैं तो वो ऑर्थो ग्रुप होते हैं। अगर एक ग्रुप छोड़कर सब्स्टिट्यूट होते हैं तो वो मेटा होते हैं, और अगर दो बीच में पोजीशन छोड़ के अगर ग्रुप सब्स्टिट्यूट होते हैं तो वो पैरा होते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को ये टर्म्स जब आप अभी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपके कान में आए, आपके नज़रों के सामने आएगी कि कुछ ग्रुप्स एक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं, कुछ ग्रुप डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं, कुछ ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप्स होते हैं और कुछ मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स होते हैं। तो अब ये क्या होते हैं? तो सबसे पहले अपन लोग एक्टिवेटिंग ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। एक्टिवेटिंग ग्रुप्स क्या होते हैं? इसमें सबसे पहला एग्जाम्पल मैं लेती हूँ फिनॉल का। ऐसा बोला जाता है कि फिनॉल है वो एक एक्टिवेटिंग ग्रुप है और ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है। अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि जो ऑर्थो ग्रुप है, जो फिनॉल ग्रुप है, उसकी रिएक्टिविटी बेंजीन के अपेक्षा ज़्यादा होती है। या दूसरे शब्दों में हम ऐसे बोल सकते हैं कि <coughs> जो एक्टिवेटिंग ग्रुप्स हैं उनकी रिएक्टिविटी बेंजीन की अपेक्षा ज़्यादा होती है। जब एक्टिवेटिंग ग्रुप रिंग को जुड़ते हैं, बेंजीन रिंग को जुड़ते हैं, तो वो ज़्यादा रिएक्टिव हो जाते हैं इन कंपैरिजन टू बेंजीन। तो अब क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों होता है, ये रिएक्टिविटी क्यों बढ़ जाती है? तो अपन OH का केस देखते हैं। OH के केस में आप देखिए कि क्या होता है, जो ऑक्सीजन है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये electron minus I show effect show करेगा। ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगा और माइनस आई इफेक्ट शो करेगा। जबकि ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, है ना। जब देखिए OH है, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगा। ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगा तो क्या होगा, बेंजीन रिंग के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब इसको कंपनसेट करने के लिए जो ऑक्सीजन है ये अपने इलेक्ट्रॉन्स इस रिंग को डोनेट कर देंगे, तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये पूरे रिंग पर घूमते हैं और ये क्या करेंगे, इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर देंगे।
ठीक है? तो यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस एम इफेक्ट हो रहा है। जो इलेक्ट्रॉन पुल कर रहा है वो माइनस आई इफेक्ट हो रहा है और जो इलेक्ट्रॉन डोनेशन है that is plus M effect. अब अगर अपन इन दोनों इफेक्ट्स को कंपेयर करते हैं तो जो प्लस एम इफेक्ट है ये ज़्यादा स्ट्रांग होता है और ये डोमिनेटिंग होता है। ठीक है, ये ज़्यादा असरदार होता है, पावरफुल होता है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स रिंग को मिल रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, रिंग की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज़ कर रहे हैं। और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज़ करने का मतलब होता है कि इसकी जो रिएक्टिविटी है, जो कार्य क्षमता है, वो बढ़ जाती है। तो हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि जितने भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हैं वो सब क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज़ करते हैं और ये रिंग एक्टिवेटिंग होते हैं और इसलिए ये ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग होते हैं। अब ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग क्या हुआ, यहाँ अपन एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ देखिए ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग अपन इनको बताते हैं बच्चों आपको कि क्या होते हैं। यहाँ देखिए ये ओ एच ग्रुप है, इस पर अब एक इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर रहा है। तो इलेक्ट्रोफाइल ये हो गई पैरा पोजीशन जो मैं आपको बोल रही थी। इसमें एक ग्रुप अगर इसको ओ एच को अपन वन नंबर का नंबर देते हैं तो चौथे नंबर पे जो ग्रुप जुड़ रहा है ये पैरा पोजीशन हो गई। अगर इसके एडजेसेंट जुड़ रहा है, ओ एच के एडजेसेंट जुड़ रहा है तो ये ऑर्थो पोजीशन हो गई और तीसरे नंबर पे अगर ये जुड़ रहा है तो ये मेटा पोजीशन हो गई। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर रहा है तो मेजर प्रोडक्ट क्या बन रहा है, ऑर्थो और पैरा। ये ऑर्थो पोजीशन हो गई और ये पैरा पोजीशन हो गई। और जो मेटा पोजीशन है वो ट्रेसेस में बनती है, बहुत मिनिमम बनती है। तो ऐसा क्यों होता है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए हम लोग देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है। इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अपन लोग सिग्मा बॉन्ड कॉम्प्लेक्स कि सिग्मा बॉन्ड कॉम्प्लेक्स बनता है, इसके बेसिस पे अपन इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पर ये देखते हैं, ये ओ एच ग्रुप है फिनॉल और इसमें ये तीन बॉन्ड उपस्थित हैं। अब क्या होता है, जब कोई इलेक्ट्रोफाइल इस पर अटैक कर रहा है तो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रोफाइल में इसमें इलेक्ट्रॉन्स की कमी है तो ये जो डबल बॉन्ड है ये इसके ऊपर इसके साथ जुड़ेगा। ठीक है, ये इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जुड़ा तो क्या हुआ कि जो पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स मूव हो गए तो पॉजिटिव चार्ज है वो इस कार्बन पर आ गया। ठीक है, और अब क्या होता है कि जो ये पॉजिटिव चार्ज है, इस डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए जो ओ OH अपने इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इसकी तरफ देते हैं, तो ये सिग्मा बॉन्ड बन जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इसमें जो पॉजिटिव चार्ज है इसको ये स्टेबलाइज हो रहा है बैक बॉन्डिंग से, इसको बोलते हैं P pi P pi back bonding, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जो ये पॉजिटिव चार्ज आया कार्बन के ऊपर, इसको जो OH है ये वापस इसको बॉन्ड बंद दे रहा है, इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, तो इसको P pi P pi back bonding बोलते हैं। इससे इसमें स्टेबलाइजेशन हो रहा है। यही अगर अपन देखते हैं कि आ, पैरा पे बन रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पैरा के साथ में जब अगर इलेक्ट्रोफाइल बन रहा है तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। इस पॉजिटिव चार्ज को ये डबल बॉन्ड है इलेक्ट्रॉन्स, ये इस पर ट्रांसफ़र कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट फिर यही पोजीशन आ गई, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया देखिए, और ये पॉजिटिव चार्ज को फिर ये OH है ये वापस बैक बॉन्डिंग से इसको स्टेबलाइज कर देगा। देखिए आप, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आया, यहाँ पे क्या हुआ, ये जो ये डबल बॉन्ड है ये अपने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ शिफ्ट करेगा। तो नेक्स्ट इस पे क्या हो जा रहा है, जो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है वो उस कार्बन पर आ गया जिससे OH जुड़ा है। अब इस कार्बन के पॉजिटिव चार्ज को जो OH ग्रुप है वो बैक बॉन्डिंग करके स्टेबलाइज कर देता है, ठीक है। अब अगर अपन बात करें मेटा पे, मेटा पे सब्स्टिट्यूशन हो रहा है तो यहाँ देखें क्या होता है। मेटा पे सब्स्टिट्यूशन हो रहा है तो यहाँ पे आप देखिए क्या हो रहा है, यहाँ इलेक्ट्रोफाइल मेटा पे स्टेबलाइज हुआ तो ये पॉजिटिव चार्ज देखिए इलेक्ट्रो मतलब ये चौथे नंबर के कार्बन पे ये पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब क्या हो रहा है, ये पॉजिटिव चार्ज मूव करता है, तो आप देखिए जहाँ राइट लगे हैं इन इन पोजीशन पर ये पॉजिटिव चार्ज मूव करेगा। आप देखिए जो ये पॉजिटिव चार्ज है इसके ऊपर ये जो डबल बॉन्ड है ये अपने इलेक्ट्रॉन्स इधर शिफ्ट करेगा, तो जो राइट है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। इसको कंपनसेट करने के लिए नेक्स्ट डबल बॉन्ड अपने इलेक्ट्रॉन्स मूव करेगा, तो जो दूसरा राइट पोजीशन लगा हुआ है वहाँ पर प्लस चार्ज आ गया। तो यहाँ पर एक भी पोजीशन ऐसी नहीं है जहाँ पर P pi P pi back bonding हो, है ना। तो यहाँ पर एक भी ऐसी पोजीशन नहीं है जहाँ पर ये स्टेबलाइजेशन हो। तो जो पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पर स्टेबलाइज नहीं हो पा रहा है by plus M effect of O H group. पहले जो दो थे इसमें ओ एच ग्रुप के प्लस एम इफेक्ट की वजह से स्टेबलाइजेशन हो जा रहा था, जहाँ पर मेटा है वहाँ पर ये स्टेबलाइजेशन नहीं देखने को मिलता। तो अपन लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल ये सारे ग्रुप्स लिखे हैं, वह बहुत और ग्रुप्स भी हैं, पर in general O H, N H two, C H three, C O C H three और एन एच एम ई, ये, आ, ये सारे ग्रुप्स हैं, ये सारे ग्रुप्स इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हैं और ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है। जो मेजर प्रोडक्ट इसमें बनेगा वो पैरा बनता है। अगर अपन कंपेयर करें ऑर्थो और पैरा में से मेजर प्रोडक्ट क्या बनता है, तो मेजर प्रोडक्ट जनरली पैरा बनता है। कुछ केसेस में ऑर्थो भी बनता है, पर जनरली पैरा प्रोडक्ट है वो मेजर प्रोडक्ट बनता है। अब अपन नेक्स्ट बात करेंगे डीएक्टिवेटिंग ग्रुप की। डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या हुआ? डीएक्टिवेटिंग ग्रुप वो हुए जिनकी रिएक्टिविटी बेंजीन से कम होती है। They are less reactive than benzene. तो इसको दूसरे शब्दों में ऐसे बोल सकते हैं कि वो ग्रुप जो रिंग को डीएक्टिवेट कर देते हैं वो ऑर्थो, वो मेटा डायरेक्टिंग होते हैं। अब यहाँ हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं C O C H three group का। यहाँ क्या हो रहा है, जो C O C H three group है, यहाँ पर ऑक्सीजन है, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अब ये क्या करती है, ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगी। ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगी तो क्या होगा कि ये जो डबल बॉन्ड है, आप देखिए कार्बन, ये electron C double bond O है, ये इलेक्ट्रॉन्स को पुल कर रहा है। तो इसको कंपनसेट करने के लिए जो ये बेंजीन डबल बॉन्ड है, ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ मूव करेगा। तो अब इस पे क्या आ जा रहा है, एक पॉजिटिव चार्ज आ जा रहा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो पॉजिटिव चार्ज है ये पूरे रिंग पर मूव करेगा, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी हो गई। जो पॉजिटिव चार्ज होने का मतलब क्या हुआ कि जो बेंजीन रिंग है इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, C O C H three group electron withdrawing group है, तो इसकी वजह से ये पूरे इस पे रिंग की कम पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ये जो है ये रिंग का डीएक्टिवेशन हो गया, ठीक है। तो ऐसे समूह जो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचते हैं वो रिंग को डीएक्टिवेट कर देते हैं, ठीक है। डीएक्टिवेशन का मतलब क्या हुआ कि जो उसकी रिएक्टिविटी है वो कम हो जाती है। तो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स हैं। तो अपन देख सकते हैं कि C O C H three, N O two, C N, C O O H, C H O और भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं। ये सारे ग्रुप्स क्या होते हैं कि जब बेंजीन रिंग के साथ जुड़ते हैं तो वो इसकी क्रियाशीलता जो रिएक्टिविटी है उसको कम कर देते हैं और ये सब मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स कहलाते हैं। अब मेटा डायरेक्टिंग क्यों?
यहाँ आप एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, ये सी ओ सी एच थ्री है। जब इस पर कोई इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर रहा है तो माना इस डबल बॉन्ड पे अटैक किया, तो अगर ये ऑर्थो पोजीशन पर ये जुड़ रहा है तो यहाँ क्या हो रहा है, ये पोजीशन आ गई। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो ऑक्सीजन है ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ पुल करेगा, है ना। तो अब क्या हो रहा है, जो ये पॉजिटिव चार्ज है ये इन टर्न ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा, तो इस तरह से इस रिंग का डिस्टेबलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। अब अगले में देखें, अगर मेटा पे सब्स्टिट्यूशन हो रहा है इलेक्ट्रोफाइल का, तो क्या हो रहा है, ये पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब ये पॉजिटिव चार्ज भी इस रिंग पे घूमेगा, है ना। तो ये जो मैंने टिक दिखाई है उन उन पोजीशन पर आ गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से थोड़ा दूर है। यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज क्या था, बिल्कुल इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप पर आ गया था, तो उस, आ, वो ज़्यादा स्टेबलाइज नहीं हो पा रहा था, वो डीस्टेबलाइज था। यहाँ पर भी डीस्टेबलाइजेशन होगा, पर ऊपर वाले स्ट्रक्चर के कंपैरिजन में यहाँ पर कम होगा रिलेटिवली, ठीक है। डिस्टेबलाइजेशन यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी ये बहुत स्टेबल नहीं है, पर जो ऑर्थो पोजीशन है उससे ज़्यादा ये स्टेबल है, तो इसलिए यहाँ पर मेटा का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तीसरा जो केस आता है वो आता है, स्पेशल केस आता है हेलोजन्स का। जो हेलोजन्स हैं ये रिंग डीएक्टिवेटिंग होते हैं, पर ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं, ठीक है। ये आपसे एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि हेलोजन्स क्या है, रिंग डीएक्टिवेटिंग है और वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है। तो हेलोजन्स के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। आप लोग मेरा वीडियोस हैं उनको लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए, और साथ में टेक्स्ट बुक भी पढ़ते रहिए, जिससे आपके कॉन्सेप्ट्स और क्लियर हों। Thank you.